हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग कवर करने वाले बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट स्टॉक्स को, तो फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे शुरुआत होने वाली है आईपीओ से रिलेटेड। आईपीओ मतलब आप सभी लोगों को पता है Gland Pharma. यस दोस्तों, Gland Pharma IPO का जो लिस्टिंग डेट बताया गया था 20 तारीख, 20 नवंबर बताया गया था। सो डेफिनेटली कल हम लोगों को Gland Pharma का जो आईपीओ है बहुत ही महंगा आईपीओ भी था। एंड आप सभी लोगों को पता है प्रमोटर के कारण बहुत सारे लोगों ने इस आईपीओ में इन्वेस्ट करने से इनकार कर दिया था, मतलब चाइनीज़ प्रमोटर है, आप सभी लोगों को यहाँ पे पता है। सो इसी से रिलेटेड लिस्टिंग कैसे रहेगी इसके ऊपर ही सभी लोगों की यहाँ पे निगाहें रहने वाली है। उसी के साथ साथ दोस्तों यहाँ पे आईपीओ की अगर बात हो रही है तो आप लोगों को बताना चाहूँगा कि एक कंपनी जो कि हम लोग को 1986 से देखने को मिल रही थी आईआरएफसी। सो दोस्तों आईआरएफसी का भी आईपीओ हम लोग को इसी साल देखने को मिलने वाला है। तो हम लोग कह सकते हैं लगभग 500 से 1000 करोड़ का ये आईपीओ यहाँ पे होने वाला है। जब भी इसके प्रॉपर डिटेलिंग सामने आएगी मैं इससे रिलेटेड वीडियो बना के आपके सामने पेश कर दूंगा। बट दिसंबर खत्म होने से पहले ये आईपीओ आने की पूरी चांसेस यहाँ पे बनते हुए देखने को मिल रहे हैं। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें HERO MotoCorp, दोस्तों HERO MotoCorp ने बहुत ही शानदार यहाँ पे अपने नंबर्स पेश किए। यहाँ पे बताया गया कि हीरो मोटर्स को अपने दिवाली, मतलब ये जो दिवाली फेस्टिवल का जो सीज़न था उसमें लगभग सब कुछ जोड़ के 14 लैक्स गाड़ियाँ, इतना ज़बरदस्त सेल्स यहाँ पे कर लिया है। HERO MotoCorp की अगर हम लोग इन्वेंट्री की भी बात करें तो वो भी अभी हम लोग को कम होते हुए देखने को मिल रहे हैं। मतलब हम लोग बोलते हैं ना गोडाउन्स में ज़्यादा गाड़ियाँ पड़ी है, वो भी हम लोग को रिड्यूस होते हुए देखने को मिल रही है। एंड HERO MotoCorp ने ये भी कहा है कि मैक्सिमम सेल उनको अर्बन एरिया से नहीं, मतलब शहरी भागों से नहीं, बल्कि गांव साइड से उनको ज़्यादा डिमांड्स यहाँ पे देखने को मिल रही है। सो बहुत ही शानदार न्यूज़ हम लोग को HERO MotoCorp से यहाँ पे देखने को मिल रही है, जो कि लॉन्ग टर्म के लिए उनको एक ज़्यादा ही फ़ायदा यहाँ पे मिल सकता है। Then दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करेंगे Reliance इंडस्ट्री की। सो Reliance इंडस्ट्री से रिलेटेड Reliance रिटेल ने यहाँ पे एक्सचेंज को फाइल करके कह दिया, आप लोग देख सकते हो कि टोटल Reliance रिटेल ने कंप्लीट कर दिया है फंड रेजिंग से रिलेटेड उनकी जितनी भी बातें थी 47,265 करोड़ इतना यहाँ पे उन्होंने स्टेक सेल किया है। एंड एक्सचेंज को ऑफिशियली फाइल करके ये सारी चीज़ों का जितना भी जो हम लोग बोलते हैं ना रिकॉर्ड यहाँ पे पेश कर दिया है। सो दोस्तों Reliance इंडस्ट्री के बाद, Reliance रिटेल के बाद अगर हम लोग यहाँ पे बात करेंगे तो Bank nifty की। सो Bank nifty आज के दिन हम लोग कह सकते हैं कि गिरावट का कारण यहाँ पे यूजुअली बनते हुए देखने को मिल रहा है, क्योंकि Loan Moratorium से रिलेटेड जो सुनवाई थी उसमें भी हम लोग को कुछ थोड़े से ट्विस्ट देखने को मिले। सबसे पहले Loan Moratorium का फाइनल डिसीजन अभी तक नहीं आया, वो नेक्स्ट यहाँ पे एक हफ्ते के लिए यहाँ पे आगे कर दिया गया है। सो दोस्तों इसी के चलते हम लोग को यहाँ पे प्रेशर देखने को मिला। आप मेरा पिछला वीडियो यहाँ पे देख सकते हो। Then दोस्तों अगर हम लोग यहाँ पे आगे आ जाए तो Spice Jet, यस दोस्तों Spice Jet में हम लोग को ज़बरदस्त तेज़ी देखने को मिल रही है। हालांकि ये तेज़ी सब कुछ हम लोग को न्यूज़ बेस के ऊपर देखने को मिल रही है, मतलब बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ Spice Jet के फेवर में हम लोग को बहुत ही कुछ डिसीजंस आते हुए देखने को मिल रहे हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें नंबर वन डिसीजन, तो यहाँ पे जो इंटरनेशनल फ्लाइट्स है उसके लिए Spice Jet को यहाँ पे कुछ परमिशंस मिल चुकी है, पॉइंट नंबर वन। पॉइंट नंबर टू की अगर हम लोग बात करें एयर एशिया, सो दोस्तों आप सभी लोगों को पता है एक कॉम्पिटिटर है यहाँ पे फ्लाइट से रिलेटेड, सो वो यहाँ पे हम लोगों को कम मतलब पीछे हटते हुए देखने को मिल रहा है, उनका बिजनेस कम होते हुए देखने को मिल रहा है। सो ऑटोमेटिकली Spice Jet को इसका फायदा होगा। एंड थर्ड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें, सो आप सभी लोगों को पता है बीच में कुछ यहाँ पे हम लोगों को बोइंग के जो प्लेन्स है दोस्तों, बोइंग के प्लेन्स जो बीच में हम लोग को बार बार क्रैश होते हुए देखने को मिल रहे थे, तो वहाँ पे बीच में रोक लगाई गई थी। सो दोस्तों आप लोग यहाँ पे अगर स्क्रॉल डाउन करके देखेंगे तो आप लोग देख सकते हो कि बोइंग के जो 737 मैक्स एयरक्राफ्ट है, सो फाइनली अप्रूवल एफएए से अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है कि मतलब वो सेफ है करके यहाँ पे परमिशन यहाँ पे मिल चुकी है। एंड मैं आपको बताना चाहूँगा कि Spice Jet के पास ऐसे लगभग तेरह से तेरह से चौदह एयरक्राफ्ट है, आप लोग एक बार चेक कर लेना। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते थे जो कि ज़मीन के ऊपर थे वो वापस हम लोगों को अभी उड़ते हुए देखने को ज़रूर मिलेंगे। सो ये जो एक न्यूज़ थी इसके चलते हम लोग कह सकते हैं कि बहुत ही शानदार तीन तीन न्यूज़ देखने को मिल रही है जो कि मैंने आप लोगों को यहाँ पे बता दिया है। क्या Spice Jet में निवेश करना चाहिए? जैसे कि मैं हमेशा आप लोगों को बोलता हूँ, मुझे जब तक कोई भी स्टॉक फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग नजर नहीं आता तब तक मैं उस स्टॉक में निवेश नहीं करता हूँ। सो ये न्यूज़ तो बहुत ही शानदार है, इसमें कोई शक की गुंजाइश नहीं, इसीलिए Spice Jet तेज़ी दिखाते हुए देखने को मिल रहा है। बट अभी भी मैं नंबर्स इनके पढ़ता हूँ तो मुझे नंबर्स इतने भी अट्रैक्टिव नजर नहीं आते। ये मैंने अपनी बात बोल दी, आपको जो सही लगता है वो आप लोग जरूर यहाँ पे कर सकते हो। सो दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं TCS के ऊपर, सो TCS का buy back दोस्तों शेयर होल्डर्स ने अप्रूवल दे दिया है। 28 नवंबर ये इसका रिकॉर्ड डेट भी सामने आ चुका है। मैं इससे रिलेटेड और एक डिटेल वीडियो बनाने वाला हूँ जो कि एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। उसी के साथ साथ मैंने वीडियो में ये भी कह दिया था कि विप्रो का भी यहाँ पे आप लोगों को buy back देखने को मिलेगा, बट इन अगर बात करूँ तो इसका भी buy back को अप्रूवल यहाँ पे मिल चुका है शेयर होल्डर से। एंड अगर हम लोग यहाँ पे रिकॉर्ड डेट की बात करें सो विप्रो की भी रिकॉर्ड डेट हमारे सामने यहाँ पे आ चुके हैं, आप लोग देख सकते हो। Wipro set December 11 as an record date for the share buyback. So चार सौ रुपये का buy back WIPRO का भी हम लोगों को यहाँ पे देखने को मिल रहा है। सो बहुत ही शानदार न्यूज़ अभी हम लोग को यहाँ पे देखने को मिल रही है। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें Vodafone idea की, तो ये नौ रुपया बीस पैसे पे चलने वाला स्टॉक है। उसके लिए एक बहुत ही फाइव स्टार न्यूज़ सामने आई है। फाइव स्टार न्यूज़ कौन सी, तो आप सभी लोगों को पता है कि Vodafone idea को अगर आप यहाँ पे टिकना है तो उनको चाहिए फंडिंग। सो फंडिंग से रिलेटेड दो नाम यहाँ पे सामने आ रहे हैं। लगभग डॉलर टू बिलियन तक फंडिंग Vodafone idea को मिल सकते हैं, ऐसा रिपोर्ट्स के जरिए ये न्यूज़ हम लोगों को बार बार यहाँ पे सामने देखने को मिल रहा है। सो Vodafone idea ने भी बोल दिया कि वो यहाँ पे Vodafone idea ने मतलब रिपोर्ट्स के जरिए सारी न्यूज़ सामने आ रही है कि वो यहाँ पे फंडिंग रेस करने के लिए दो इन्वेस्टर से यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। इसी के चलते हम लोग को शेयर में यहाँ पे अच्छी खासी तेजी देखने को भी बीच में मिली थी। सो Vodafone idea को फंड नहीं मिलते तो डेफिनेटली उनका जो सर्वाइवल है वो खतरे में आ जाएगा, क्योंकि सिर्फ कंपनी को चला के कोई फायदा नहीं है, क्योंकि कंपनी को प्रॉफिट भी जनरेट करना है। सो डेफिनेटली फंड रेजिंग ये बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है तो ये भी बात आप लोगों के दिमाग में रहनी चाहिए। एंड ड्यूज़ भी Vodafone idea को पे करने, ये भी आपके दिमाग में ज़रूर फिट रहना चाहिए। Then अगर हम लोग बात करें GMM Pfaudler, yes दोस्तों GMM Pfaudler आप सभी लोगों को मैं वापस कहना चाहूँगा, ये कंपनी का बिजनेस मॉडल बहुत शानदार है, बट प्रमोटर ने जो बीच में ओएफएस से रिलेटेड हरकतें कर दी, इसके कारण बहुत ज़्यादा परेशानियां यहाँ पे हो चुकी है। सो GMM Pfaudler आज अच्छा चल रहा था, अपर सर्किट लग गया, बट बाद में हम लोग को Bank nifty में जोरदार गिरावट देखने को मिली, मार्केट में गिरावट देखने को मिली। सो जो लोगों ने यहाँ पे टेम्पररी प्रॉफिट कमाया था उन्होंने सडनली यहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग कर दी, इसके कारण ये अपर सर्किट हम लोग को ब्रेक होते हुए देखने को मिला है। सो देख लेते हैं यहाँ पे जो इन्वेस्टिगेशन का रिपोर्ट है अभी तक तो सामने नजर नहीं आ रहा है कि यहाँ पे सेबी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, इनसाइडर ट्रेडिंग का मामला देखने को मिल रहा था। सो इसी से रिलेटेड यहाँ पे आगे न्यूज़ क्या आता है वही हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखना है। मैं वापस कहना चाहूँगा दोस्तों, जो चीज़ें हमारे सामने यहाँ पे क्लियर कट हो चुकी है, सो इसके चलते मुझे ऐसा लगता है कि जो भी स्मार्ट इन्वेस्टर है उन्होंने यहाँ पे फ्रेश इन्वेस्टमेंट तो नहीं करना चाहिए, ऐसा मेरा मानना है। जो लोग ऑलरेडी यहाँ पे इन्वेस्टेड है वो चाहे तो कॉस्ट के ऊपर या फिर छोटा मोटा प्रॉफिट बुक करके यहाँ पे निकल सकते हैं, बट फ्रेश इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप लोगों ने दस बार सोचना चाहिए, क्योंकि ओएफएस से रिलेटेड जो चीज़ें हम लोग को देखने को मिली, 6500 तक स्टॉक, बाद में साढ़े तीन हज़ार का ओएफएस एंड वो भी सात बजे के बाद का अनाउंसमेंट। सो उसके बाद आप लोगों ने भरोसा रखना चाहिए या नहीं, ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूँ, बट एक नॉर्मल बात में करूँ तो डेफिनेटली आप चाहो तो बाकी स्टॉक्स के ऊपर जा सकते हो, क्योंकि बहुत सारे स्टॉक मार्केट में अवेलेबल है। उसके बाद अगर हम लोग बात करें RCOM की, सो RCOM वापस मुझे कवर इसलिए करना पड़ रहा है दोस्तों, मैंने आप लोगों को कहा था कि इन स्टॉक्स में नहीं पड़ना है, ये पेनी स्टॉक्स है। जब मार्केट हायर लेवल पे रहेगा आप लोग देख लेना, Bajaj Finance 1600-1700 के आसपास चलने वाला स्टॉक्स लगभग साढ़े चार हज़ार, चार हज़ार आठ सौ के करीब है, डबल से ज़्यादा हो गया। सो वही RCOM जो आप लोगों को लगता था कि एक रुपये का दो रुपया हो जाएगा, तीन रुपया हो जाएगा, वो आज भी एक रुपये का एक पचासी हम लोगों को देखने को मिल रहा है। सो दोस्तों देखने के लिए बहुत ही ईजी लगता है कि एक रुपये से दो रुपये जाना है, मतलब आपका इन्वेस्टमेंट डबल हो जाएगा, बट वो जर्नी इतनी आसान नहीं रहती, ये भी अभी आप लोगों को यहाँ पे पता चल गया है। एंड ये कंप्लीट कह सकते हैं हम लोग ऑपरेटर वाला स्टॉक है, आप देख सकते हैं यही लोग सबसे ज़्यादा यहाँ पे कमाते हुए हम लोग को बार बार देखने को मिलते रहते हैं। सो डेफिनेटली ऐसे स्टॉक से रिटेल इन्वेस्टर ने खुद को यहाँ पे बचाना चाहिए। दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग बात करें आईटीसी की, आईटीसी फिलहाल बहुत ही अच्छा खासा परफॉर्मेंस दे रहा है, लगभग सवा दो परसेंट के आसपास की तेजी आज भी हम लोग को आईटीसी में मेंटेन होते हुए देखने को मिल रही है। सो, यहाँ पे बहुत सारे लोग मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ रहे थे सर आईटीसी में एक छोटा सा कंट्रोवर्सी, मतलब कुछ तो बिंगो का ऐड कुछ तो यहाँ पे इश्यूज हुए, क्यों क्या इससे आईटीसी के ऊपर कोई इंपैक्ट गिरेगा? सो, दोस्तों जो मैंने चीज़ें यहाँ पे पढ़ी है तो डेफिनेटली आप सभी लोगों को पता है कस्टमर सुप्रीम रहता है। सो कस्टमर से रिलेटेड अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो फ़र्क तो ज़रूर पड़ेगा, बट इतना ज़्यादा भी नहीं, क्योंकि आईटीसी देखा जाए तो बहुत बड़ी कंपनी है। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं यहाँ पे जो मैटर है वो वापस हम लोग को वो जो पुराना सुशांत सिंह राजपूत से रिलेटेड कुछ ऐसे बताया जा रहा है। मैं, मैं ज़्यादा कोई एक्सपर्ट नहीं हूँ, मैं ज़्यादा कोई मूवीज़ बॉलीवुड को ज़्यादा फॉलो नहीं करता, बट ऐसा कुछ बताया गया कि एडवर्टीजमेंट में ऐसा दिखाया गया है जो कि उनका मजाक उड़ा है, ऐसा कुछ तो सामने न्यूज़ आ रहा है। मैंने सिर्फ पढ़ के मैं आप लोगों को यहाँ पे बता रहा हूँ, आप खुद वहाँ पे चाहो तो एक बार सर्च करके देख सकते हो। सो डेफिनेटली हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे आईटीसी का एक बहुत बड़ा ब्रांड है बिंगो, आप सभी लोगों को पता है, तो इससे रिलेटेड बायकॉट का नारा यहाँ पे लगते हुए हम लोग को देखने को मिल रहा है। सो देखना पड़ेगा कि आगे यहाँ पे होता क्या है। सो इसी से रिलेटेड हम लोग इस बात को यहाँ पे बोल सकते हैं। और दोस्तों उसके बाद अगर हम लोग कोई स्टॉक की बात करें तो Bajaj Finance आप लोग देख सकते हैं अच्छा खासा 100 पॉइंट प्लस चल रहा था, बाद में आप देख सकते हो माइनस में हम लोग को देखने को मिला, क्योंकि ये तो कभी ना होना था, बाजार को एक रीज़न चाहिए था एंड बाजार उसी रीज़न को पकड़ के हम लोग को आज गिरते हुए देखने को मिला है। और दोस्तों आज के दिन का ये आखिरी स्टॉक है जिसका नाम है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। हम लोग को यहाँ पे गिरावट देखने को मिली। सर यहाँ पे इतनी बड़ी गिरावट क्यों? तो दोस्तों ऑलरेडी मैं कवर कर चुका हूँ, एंटायर Bank nifty में हम लोग को गिरावट देखने को मिल रही है। सो जो स्टॉक सबसे ज़्यादा हम लोग को यूजुअली चलते हुए देखने को मिलता है उसमें हम लोग को सबसे ज़्यादा प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को यहाँ पे मिलती है। सो इसीलिए हम लोग कह सकते हैं कि SBI में हम लोग को ये प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पे आज भी यहाँ पे देखने को मिली है। सो आयो आशा करता हूँ दोस्तों जितने भी इंपॉर्टेंट बातें थी वो मैंने यहाँ पे फटाफट कवर कर ली। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, एफर्ट्स अच्छे लगे तो जरूर लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना, तो उनको भी ये सारी बातें पता चल जाएगी। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।